हिंदू प्रधानमंत्री मिला है, उसको काम करने दो, उंगली मत करो, भरा नहीं जो भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, हिंदू नहीं वो गद्दार है जिसको मोधी स्विकार नहीं, मुगलो, चंगेजो, तुर्को, आदी ने हमारे हिंदू पूर्वजो पर सिर्फ अ आलाउद्दीन को, जिससे अपने सत्तित्व को बचाने के लिए, रानी पदमामिनी ने 14,000 इस्तियों के साथ जलते हुए अगनी कुंड में आहुती दे दी, मैं नहीं भूला उस जालिम औरंग जेब को, जिसने संभाजी महराज को इसलाम स्विकारने से मना करने पर तरप तरपा कर मारा था, मैं नहीं भूला टीपू सुल्तान को, जिसने एक एक दिन में लाखो हिंदों का नय संगार किया, मैं नहीं भूला उस जलाद शाजहां को, जिसने चोदे वर्ष की एक ब्रहमर बालिका के साथ अपने महल में जबरन बलतकार किया था, मैं नहीं भूला उस बरबर बाबर को जिसने मेरे श्रीराम प्रभू का मंदिर तोड़ा और लाखो निर्दोष हिंदूओं का कतल किया था। मैसेज में आगे लिखा है। कोविन सिंग के दोनों मासूम फते सिंग और जोरावर को मात्र साथ साल और पांच वर्स की उमर में इसलाम ना मानने पर दिवार में जिन्दा चुनवा दिया था। मैं नहीं भूला उस जिहादी बजीर खान को जिसने बंदा वेरागी की चमडी को गर्म लोहे की सलाखों से तब तक जलाया जब तक उसकी हड्या ना दिखने लगी मगर उस बंदा वेरागी ने इसलाम सुईकार नहीं किया। मैं नहीं भूला उस कसाई ओरंग जेब को जिसने पहले संबाजी महराज की आखों में गरम लोहे की सरीय गुसाए बाद में उन्हीं गरम सरीयों से पूर से अलग करवा दिया था। मैं नहीं भूला उस वहशी दरिंदे औरंग जेब को जिसने धर्मवीर भाई मतिदास के इसलाम कबूल नै करने पर बीच चोड़ाय पर आरे से कटवा दिया था। हम हिंदूओं पर हुए अत्यचारों को बताने के लिए शब्द और पन्ने कम ह यदि इस पोस्ट को पढ़कर मेरी तरह आपका खोन भी खोला हो तो पोस्ट को अपने मित्रों के साथ शेर जरूर करें। यह हो सकता है कि कुछ नामर्द हिंदू इसे शेर भी ना करें। यह वो शब्द हैं जो इस स्क्रिप्ट में लिखे गए हैं और आपको जानना बेह अब अगर अगर अट्याचार के खिलाब आवाज भी ना उठाई तो गूंगे गोशित कर दिये जाओगे। तो अब इस न्यूस को शेर जरूर करो क्योंकि पूरे देश को पता लगे कि आके मोदी अच्छे हैं या वो मुगल अच्छे थे। तो न्यूस को अभी शेर करे और बने रहें Only News 24x7 के साथ सच की तेह तक।